नमस्कार दोस्तों, Bank Of India का बैलेंस इंक्वायरी करना अब हुआ बहुत आसान। अगर आपका Bank Of India में अकाउंट है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि अब आप घर पे बैठे ही Bank Of India का बैलेंस इंक्वायरी अपने व्हाट्सएप के जरिए चुटकियों में कर सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूं आपको एक नंबर, अपने डायलर पैड को ओपन करना है और उसमें plus nine one eight three seven six double zero six double zero six को डायल करना है और इस नंबर को सिंपल से स्टेप में आपको सेव कर लेना है Bank Of India, यानी कि Bank Of India के नाम से आप शॉर्टकट में BOI भी लिखकर सेव कर सकते हैं या Bank Of India के नाम से इस नंबर को सेव कर लेना है। सेव करने के बाद अब हम लोग इसको कट करेंगे और चलेंगे अपने व्हाट्सएप में। व्हाट्सएप में चलेंगे। अगर आप कोई भी नया नंबर सेव करते हैं उसको ढूंढना रहता है तो आपको पहले क्या करना होगा, रिफ्रेश करना होगा। तो चलिए मैं रिफ्रेश कर लेता हूं अपने व्हाट्सएप को और यहां पे लिखता हूं BOI, जिसका फुल फॉर्म होता है Bank Of India. तो देखिए Bank Of India का whatsapp banking का नंबर आ गया है, जिसको मैं BOI bank के नाम से सेव किया। सिंपल इस पे टच करेंगे, उसके बाद यहां पे आप लोग देखेंगे Bank Of India फाइनेंस लिखा हुआ है, इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी दी गई है। यहां से आप पढ़ सकते हैं या ऐसे ही छोड़कर अब चलना है और सिंपल से स्टेप में हमको सिर्फ हाई लिखना है। जैसे हम लोग हाई लिखकर और मैसेज को सेंड करेंगे, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, please enter the OTP received in bank register mobile number for registration, यानी कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। देखिए हमारे नंबर पे भी एक ओटीपी आ गया है। इस ओटीपी को मैं क्या करता हूं, यहां पे टाइप करता हूं और टाइप करके भेज देता हूं। तो चलिए फटाफट मैं क्या करता हूं, ओटीपी को टाइप कर लेता हूं। टाइप करने के बाद मैं इसको भेज देता हूं। जैसे मैं भेजूंगा कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहां पे दे रहा है OTP verification is successfully, kindly read terms and condition. अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, अन्यथा आप एग्री पे क्लिक करेंगे। जैसे एग्री पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। Welcome to bank of India WhatsApp banking. यहां से आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते, कर सकते हैं, branch locator, credit card bill payment, उसके बाद बहुत सारे ऑप्शन दी गई है। तो एक न एक को हम प्रेस करके इसको भेज देते हैं, यानी कि हमको बैलेंस इंक्वायरी करना है। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ रहा है, यानी कि बता रहा है कि मेरा नंबर तो Bank Of India में जुड़ा हुआ है, लेकिन मेरा जो नंबर है मोबाइल बैंकिंग के लिए, यानी कि whatsapp banking जो है उसके लिए रजिस्टर नहीं है। तो मैं क्या करता हूं, हच या स्टार को टाइप करके और बैक आ जाता हूं। कुछ इस प्रकार से आप भी हच या स्टार को टाइप करके बैक मेन मेनू पर आ सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप whatsapp banking या मोबाइल बैंकिंग के लिए आप Bank Of India में आपको अपने मोबाइल नंबर को रजिस्टर कराना होगा। उसके बाद आप सिंपल सा मैसेज करके अपने अकाउंट की बैलेंस इंक्वायरी कर पाएंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं मेरी दी गई जानकारी आप लोग को अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा।